जय हिंद, जय भारत साथियों। साथियों, आज जिस विषय में बात रखने वाला हूं वो है महिला ग्रुप लोन, जिसे हम समूह लोन कहते हैं, लेडीज ग्रुप लोन कहते हैं, उसके बारे में। ग्रुप लोन में हो क्या रहा है, महिलाएं लगातार फंसे जा रही हैं और वो महिलाएं, उन्हें टारगेट किया जाता है लोन देने के लिए जो महिलाएं कुछ भी नहीं करती। ज़्यादातर टाइम हाउसवाइफ को बताया जाता है कि ये लोन ले लो, आपके पास पैसा आएगा तो आप काम धंधा भी करेंगे, काम करेंगे तो आप कहीं ना कहीं बिजनेस में इन्वॉल्व हो जाएंगे और इन्वॉल्व होने के बाद में आप खुद भी सक्षम बन सकते हैं। ये अच्छी बात है, ये होना चाहिए। लेकिन जब महिला कुछ कर नहीं रही, लगातार आप उसे पैसा दिए जा रहे हो, शुरुआत होती है दस हज़ार पाँच हज़ार रुपये से, फिर ऐसे ही ग्रुप को बढ़ा दिया जाता है, कंडीशन रख दी जाती है कि अगर आपने पैसा लिया वापस दे दिया और बीच में गैप दे दिया तो फिर आपका जो ट्रैक है वो ख़राब हो जाएगा और फिर आप पैसा नहीं दोगे तो फिर हम क्या करेंगे, आपको पैसा नहीं देंगे आगे, आपको पैसा आगे नहीं मिलेगा क्योंकि आपका ट्रैक ख़राब हो चुका है। जो महिला पाँच हज़ार दस हज़ार रुपये दे देती है उसको फिर लगातार लोन देते रहते हैं, उसकी लिमिट बढ़ाते रहते हैं, लिमिट बढ़ा देते हैं वो ठीक है, लेकिन ये भी तो चेक करना चाहिए कि वो महिला कुछ कर भी रही है उस पैसे का या नहीं। अगर वो उस महिला वो महिला कुछ नहीं कर रही है उस पैसे का और उसके पास आमदनी का कोई भी जरिया नहीं है तो फिर उसे लोन दिया ही क्यों जा रहा है? कहते ही हैं कि आप काम करो, आपकी प्रोजेक्ट रिपोर्ट भी बनाई जाती है, लेकिन क्या उस पर निगाह रखी जाती है, ऐसी कोई मॉनिटरिंग की जाती है जिससे उसका निगरानी रखी जाए कि हाँ उस महिला का कुछ उद्धार हो रहा है या नहीं हो रहा है, क्या वो महिला कुछ काम धंधा कर रही है या नहीं कर रही है। आप बैंक में हैं या बैंक एनबीएफसी कंपनी ज़्यादातर ये काम करती है, जब एनबीएफसी कंपनी लोन दे रही है और लगातार दे रही है, कुछ सोच समझ के दे रही होगी या सिर्फ ये देख के लोन दे दिया जाता है कि हाँ हमारा पैसा जा रहा है, हम कैसे भी करके वसूल कर लेंगे। महिलाओं के साथ उत्पीड़न हो रहा है, कई केसेस ऐसे सामने आ चुके हैं, कई लोगों ने शिकायतें भी की हैं। इवन आज ही मेरे पास एक केस आया था जिसमें मुझे फ़ोन आया, मुझे बताया कि भाई साहब मैं बिहार से बोल रहा हूँ, बिहार में मेरे माँ बाप हैं और मैं तो बाहर रहता हूँ, काम करता हूँ, बिहार का रहने वाला हूँ, और हो क्या रहा है, मेरे पिताजी ने और मेरी माँ ने मिलके समूह लोन ले लिया, उस पैसे को चुका रहे थे हम लगातार, लेकिन कुछ बीमारी के कारण अब वो मेरे माँ बाप पैसा नहीं दे पा रहे हैं। अब recoveryagent आता है और घर में घुस के बैठ जाता है, बैठकर माँ बाप को गाली गलौज करता है, बदतमीजी करता है, कहता है कि क्या तुम्हारे बाप का पैसा था तुमने ले लिया। अबे भाई अगर तूने दिया था, वैसे तो तूने दिया नहीं recoveryagent ने क्योंकि वो थर्ड पार्टी है, फिर भी बैंक ने दिया था तो बैंक का किसी एक एम्प्लॉय के बाप का पैसा था क्या? वो सरकारी पैसा था, सरकारी पैसा था, सरकार के पास या बैंकों के पास या एनबीएफसी कंपनीज के पास अधिकार है, वो कोर्ट जा सकते हैं, केस कर दें, केस करके पैसा ले लें। तो कोर्ट में जो जब जज के पास जाएंगे तो अपनी समस्या बताएंगे ना, जेन्युइन होगी तो जज भी उस पर फैसला देगा, बताएगा, उन्हें राहत देनी होगी तो राहत देगा, सजा देनी होगी तो सजा देगा। लेकिन किसी के घर में घुस के बैठ जाना, गाली गलौज करना, बदतमीजी करना, ये कहाँ का अधिकार दिया, किसने दिया है ये अधिकार?
यह अधिकार जनता ने ही दिया है, क्योंकि वो डरती है। जनता बदनामी से डरती है। गाली गलौज कर दिया अगर किसी ने तो भैया ये बड़ी बात है। आपके घर में घुस के आपको, आपके माँ बाप को या आपकी बीवी को कोई गाली गलौज कर देता है तो उसकी पुलिस कंप्लेंट करो, और होनी ही चाहिए। नहीं होगी तो ये आपके साथ आज हो रहा है, आने वाले समय में दूसरे के साथ भी होगा, तीसरे के साथ भी होगा, उन सभी महिलाओं के साथ होगा जिन्होंने पैसा लिया हुआ होगा, जिन्होंने ये ग्रुप लोन लिया है, क्योंकि समस्या किसी के समय देखकर नहीं आती, कभी भी आ जाती है। तो आप लोगों को सतर्क रहने की जरूरत है, अपने अधिकारों के प्रति जागरूक होने की जरूरत है, समझने की जरूरत है कि आपके अधिकार क्या है और जो आपके घर में पैसा मांगने के लिए आ रहा है उसके पास अधिकार क्या है। आपको कंप्लेंट करनी है अगर आपके साथ भी कोई ऐसी हरकत की जा रही है, आपको गाली गलौज की जा रही है, बदतमीजी की जा रही है, छोड़ना नहीं है, क्योंकि पैसा सरकार का है और सरकार हमारी मदद के लिए वो पैसा देती है। वो चाहती है कि आप महिला सशक्तिकरण हो, महिलाएं आगे बढ़ें, लेकिन क्या इस तरह से महिलाओं के साथ जो शोषण होगा, क्योंकि रिपोर्ट्स जो आती हैं, मैं अपने पास से नहीं बता रहा हूं, ऑनलाइन आप चेक कर लेना, चालीस हजार से ज्यादा महिलाएं गायब हैं गुजरात, अकेले गुजरात से, जिनकी कंप्लेंट हुई है। मैं नहीं कह रहा हूं, ये ऑनलाइन आपको मिल जाएगा, गूगल पर सर्च कर लीजिए। और ज्यादातर महिलाएं वो होंगी जो ग्रुप लोन से जुड़ी हुई होंगी, क्योंकि ये लोग करते क्या है, महिलाएं को टारगेट करते हैं। जो महिला अकेली रह रही है, हस्बैंड बाहर गया हुआ है काम करने के लिए और दिखने में अच्छी है, तो उसको कहीं ना कहीं टारगेट कर लेते हैं, फिर उसके साथ छेड़छाड़ करते हैं, उसे मतलब बताते हैं, भड़काते हैं घर वालों के बारे में, तेरा पति तो कुछ काम का नहीं है, अगर वो लायक होता तो तु-, तुझे पैसे की क्या जरूरत पड़ती। तो उसे इस तरह से अपनी बातों में उलझाकर उसके साथ गलत गलत भी करते होंगे। साथियों, ऐसा हो रहा है, कंप्लेंट्स आ रही हैं। एक महिला तो गायब भी है, उसकी भी हमें मालूम है, कहाँ गायब हुई, कैसे गायब हुई ये नहीं पता। वो अपने बच्चे से बहुत प्यार करती थी, उसकी छोटी सी बच्ची थी, लेकिन उस बच्ची को छोड़कर वो चली गई। क्या बीत रही होगी उस माँ पर कि अपने बच्ची को छोड़ के जाना पड़ा बदनामी के डर से। साथियों, बहुत कुछ गलत हो रहा है, हमारे आसपास भी हो रहा है, हमारी जानकारी में भी हो रहा है, लेकिन हम लोग डरते हैं, हम लोग दूरियां बना लेते हैं उन लोगों से जो लोग कर्जे में फंसे हुए हैं, जो लोग कर्जे में आज फंस गए हैं किसी भी तरह से। हम लोग ये सोच लेते हैं कि भैया इस, ये तो कर्जे में फंस गया, कहीं ये मुझसे मदद ना मांग ले, मुझसे पैसा ना मांग ले, मैं कहाँ से दूंगा, कहीं मेरा ही पैसा लेके डूब गया तो। अगर आप कुछ नहीं कर सकते, कम से कम उसे रास्ता दिखाओ। गूगल पर सर्च करो कर्ज मुक्त अभियान, पहला लिंक हमारी वेबसाइट का आ जाएगा। कर्जमुक्तभारत अभियान सर्च करेंगे, पहला लिंक आ जाएगा। हमारी वेबसाइट है, वेबसाइट पर जाइए, निःशुल्क फॉर्म भरिए, आपकी जानकारी तो आने दीजिए कम से कम। हम लोग मदद करने के लिए तैयार हैं, हम लोग लगातार काम कर रहे हैं, जुलाई 2022 से काम कर रहे हैं। हम लोगों ने पीआईएल भी लगाई है सुप्रीम कोर्ट में कि भैया जब स-, बड़े बड़े उद्योगपतियों का कर्जा माफ किया जा सकता है तो जनता को राहत क्यों नहीं दी जा सकती? जिस नियम कानून से बड़े बड़े उद्योगपतियों का कर्जा माफ कर रहे हैं ये सरकार, उसी तरह से जनता का भी कर्जा माफ कर दे। जिनका कर्जा माफ किया जा सकता है उनका माफ कर दे, नहीं तो जिनको नहीं किया जा सकता उन्हें दो साल का इंटरेस्ट फ्री टाइम दे दे, ताकि लोगों को संभलने का मौका मिले। लोग संभल जाएंगे तो आपका पैसा वापस कर देंगे। साथियों, हम लोग सिर्फ समस्या पे बात नहीं कर रहे, समाधान भी हमारे पास। जैसे प्रधानमंत्री राहत कोष बनाया गया था, वैसे ही डेप्ट रिलीफ फंड बना देना सरकार, जो पैसा आएगा लोगों की मदद में लगा दे। क्यों नहीं कर सकते? अभी सर, चुनाव का समय है, सरकार चाहे तो कर सकती है, लेकिन नहीं कर पा रही, करना नहीं चाह रही। बड़े बड़े उद्योगपतियों के चौदह लाख छप्पन हजार करोड़ रुपए माफ कर दिए, लेकिन आज जब जनता जनता मर रही है, उसकी कोई मदद नहीं करनी है, उसकी मदद करने के लिए कोई हाथ आगे नहीं बढ़ रहा है। हम लोग पूरे देश में निःशुल्क काम कर रहे हैं, सेवा के लिए कर रहे हैं। अब तक लगभग ढाई लाख से तीन लाख लोगों की जान बचा चुके हैं, उन्हें मरने से बचा चुके हैं। अगर आपके कोई जानने वाला ऐसा हो जो मर रहा हो, उसे हमारी जानकारी दे देना, जाके फॉर्म भर दे और हमारी टीम से बात करें। हमारी हर स्टेट के नंबर हमारी वेबसाइट पर लिखे हुए हैं। हमारी वेबसाइट है कर्जमुक्तभारत डॉट को डॉट इन, ये हमारी वेबसाइट है। वेबसाइट पर जाइए, निःशुल्क फॉर्म भरिए, वहाँ हमारी टीम के हर स्टेट के नंबर भी हैं। अगर फ़ोन नहीं भी उठे तो उस पर मैसेज डाल दीजिए, व्हाट्सअप कीजिए, बताइए आप कि भैया मुझे जानकारी चाहिए, मैं मरने को लिए जा रहा हूं, आपको कॉल आ जाएगी वापस। परेशान मत होइए, डरिए मत। और आपके मरना विकल्प नहीं है, मरने से समस्या का समाधान नहीं होगा। मैं आपको फिर बता रहा हूं, मरना विकल्प नहीं है, मरने से बिल्कुल भी समस्या का समाधान नहीं होगा। आप अगर आपको कुछ हो गया तो आपके बच्चों की चमड़ी उधेड़ के ये लोग पैसा वसूल करेंगे। जो आज आपके सामने नहीं छोड़ रहे, आपके जाने के बाद क्या करेंगे ये सोच लेना। फिर भी फिर भी मैं कह रहा हूं, कोई समस्या हो तो मिल लो हमसे, हमारी टीम से मिलो, बात करो, समस्या का समाधान देंगे, कोई ना कोई समाधान ज़रूर देंगे। लीगल का कोई मैटर होगा तो लीगल के लिए हम लोग आ, के पास लीगल टीम है, वो आपको मदद कर देगी, आपको गाइड कर देगी। जितना हम अपने अपने आप से कर पा रहे हैं कर रहे हैं, और ज़्यादा करने की कोशिश कर रहे हैं, कोशिश करेंगे आपको बचा लेंगे। चिंता मत कीजिए, घबराइए मत। जय हिंद, जय भारत।